हेलो गाइस, हिम मानव का अस्तित्व हजारों सालों से रहस्य बना हुआ है, जिसे अभी तक कोई सुलझा नहीं पाया है। इस रहस्य को सुलझाने के लिए दुनिया भर के चैनल्स ने इनके बारे में पता लगाया, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आया। बहुत जनों ने समय समय पर इसे देखने की बात कही है और कुछ लोगों ने तो इसे देखने का सबूत भी दिए हैं और वो बताते हैं कि ये बर्फीले और ऊंचाई वाली जगह रहते हैं, इसलिए लोग इन्हें हिम मानव कहते हैं। पूरी दुनिया में इन्हें अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। तिब्बत और नेपाल में इन्हें yeti का नाम दिया जाता है तो ऑस्ट्रेलिया में yogi के नाम से जाना जाता है। भारत में इसे यति कहते हैं। ज़्यादा बालों वाले इंसान जंगलों में ही रहते थे। जंगल में भी वे वहाँ रहते थे जहाँ कोई आता जाता नहीं था। माना जाता था कि ज़्यादा बालों वाले इंसान में जादुई शक्तियाँ होती हैं। ज़्यादा बालों वाले जीवों में bigfoot का नाम सबसे ऊपर आता है। bigfoot के बारे में आज भी रहस्य बरकरार है। अमेरिका, रूस, चीन, ऑस्ट्रेलिया और भारत में bigfoot को देखे जाने के दावे किए गए हैं। भारत में इसे yeti या यति कहते हैं, जो कि एक हिम मानव है। आखिर उसे हिम मानव क्यों कहा जाने लगा? क्योंकि हिमालय में छुपने के लिए सबसे सुरक्षित जगह है। यति भारत के इतिहास और पौराणिक कथाओं का हिस्सा है। यति का उल्लेख ऋग्वेद और सामवेद में भी मिलता है। हांगकांग में 1935 में पहली बार bigfoot की खोपड़ी पाई गई। खोपड़ी से अनुमान लगाया कि यह नरवानर करीब 10 फीट लंबा और 545 किलो वजन का था। उन्नीस सौ इक्यावन में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का प्रयास करते समय एरिक शिप्टन ने सागर तल से लगभग 6000 मीटर यानी कि 20000 फुट ऊपर बर्फ में अनगिनत बड़े बड़े पैरों के निशानों की तस्वीर ली। ये तस्वीरें दुनिया भर में गहन जांच और बहस का विषय बन गई। उन्नीस सौ तिरपन में सर एडमंड हिलेरी और तेनजिंग नोर्गे ने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने के समय बड़े बड़े पदचिन्हों को देखने का दावा किया। अपनी पहली आत्मकथा में तेनजिंग ने कहा कि उनका मानना था कि यति एक विशाल वानर था। हालांकि इसे उन्होंने खुद कभी नहीं देखा था। उनके पिताजी ने दो बार इसे देखा था। वैज्ञानिक शोधों से पता चला कि bigfoot यानी कि यति या तो धरती के असली मानव हैं, जबकि मानव एलियंस की संतानें हैं। लेकिन यह भी हो सकता है कि एलियंस यहाँ आए और उन्होंने इंसानों और चिंपांजियों के जीन को मिलाकर एक नई प्रजाति पैदा की, जिसे आज हम bigfoot कहते हैं। लेकिन कुछ वैज्ञानिक यह भी मानते हैं कि धरती के असली इंसान तो bigfoot ही हैं। और जहां तक सवाल आज के आधुनिक इंसान का है तो यह अभी तक रहस्य है कि यह बना कैसे और इसका पूर्वज कौन था। दरअसल इंसान ही है आकाश से आए उन लोगों की संतान जो आज एलियंस कहलाते हैं। हालांकि कुछ शोधकर्ता bigfoot के बारे में भी ऐसा ही कहते हैं। कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि एलियंस ने वानर और अपने खुद के जीन से मिलाकर bigfoot बनाया है। यह मिश्रित जाति का परिणाम है और वे अपने इस बनाए गए जीव को देखने के लिए समय समय पर आते रहे हैं। वैज्ञानिक कहते हैं कि दुनिया भर में bigfoot को देखे जाने की घटना तभी खबरों में आई जबकि यूएफओ आने की खबरें भी अखबारों में थी। कुछ लोगों ने यह भी कहा था कि हमने उड़न तश्तरी के पास bigfoot को देखा है। इसी तरह की घटना 1980 में वॉशिंगटन के पास घटी, जबकि एक महिला ने यूएफओ को धरती पर उतरते देखा और वह जहां उतरा था वहीं हमें गोरिल्ला जैसा आदमी भी दिखाई दिया। वैज्ञानिक मानते हैं कि हो सकता है वह दूसरे ग्रह का जानवर हो जिसे उन्होंने प्रयोग के तौर पर यहाँ छोड़ दिया हो और जो मानव प्रजाति से छुपकर रहता है। अमेरिका के ओरेगॉन शहर के पास बनी कई सुरंगें हैं जहां bigfoot देखे जाने के दावे किए गए हैं। वहां का आदिवासी समूह जो मानता है कि इन सुरंगों के भीतर नर वानर रहता है। इसी तरह दुनिया भर में खासकर भारत, चीन, अफ्रीका, रूस और अमेरिका में ऐसी कई लंबी लंबी रहस्यमय गुफाएं और सुरंगें हैं जो पाताल तक जाती हैं। इंसान अभी तक इन सुरंगों का रहस्य पता नहीं कर पाया है। भारतीय पौराणिक ग्रंथों में सात तरह की पातालों की चर्चा की जाती है और उनमें रहने वाले विशालकाय लोगों के बारे में बताया जाता है। वैज्ञानिक कहते हैं कि bigfoot के बारे में लोगों ने जो दावे किए हैं उनके दावों के बारे में सच्चाई है, क्योंकि सभी ने समान रूप से यह कहा है कि वह बड़े बड़े बालों वाला और वानर की शक्ल का मानव है। वह जब भी दिखाई दिया है तो हवा में एक खास तरह की बदबू फैल जाती है और वह इंसानों के सामने आते ही अचानक गायब हो जाता है, मानो उसमें गायब होने की कोई अद्भुत शक्ति हो। वैज्ञानिक मानते हैं कि या तो bigfoot धरती के असली इंसान हैं या फिर वे एलियंस द्वारा निर्मित हाइब्रिड जीव हैं। गाइस, हिम मानव यानी कि bigfoot को देखने के कभी कोई पुख्ता सबूत नहीं मिले। जो सबूत मिले हैं वो सब आधे अधूरे या फिर काल्पनिक हैं। गाइस, ऐसे ही और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।